चुनाव के मद्देनजर aam aadmi party की सरकार ने बड़ा ऐलान किया है। दिल्ली सरकार ने महिलाओं को मेट्रो और डीटीसी बसों में फ्री यात्रा का तोहफा दिया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी जानकारी दी। arvind kejriwal ने कहा कि दिल्ली में महिलाएं असुरक्षित महसूस करती हैं। महिलाओं की सुरक्षा के चलते दो बड़े फैसले लिए गए हैं। दिल्ली सरकार ने दिल्ली मेट्रो और डीटीसी बसों में महिलाओं को किराए से छूट दिलाकर उन्हें निःशुल्क यात्रा का फैसला देने दिया है। ये कहना है arvind kejriwal का और, और इससे उन्हें सार्वजनिक परिवहन के इस्तेमाल के लिए प्रोत्साहन मिलेगा। महिलाओं को फ्री यात्रा करने में dmrc को होने वाले नुकसान की भरपाई दिल्ली सरकार करेगी। यहाँ ये बात अहम है, जिस तरीके से dmrc और दिल्ली सरकार की बात की जाए कि मेट्रो जो है वो पूरी तरीके से dmrc के अंतर्गत आता है। अगर महिलाएं यात्रा करेंगी फ्री में तो कहीं ना कहीं dmrc को नुकसान होता और होगा, जिसका arvind kejriwal ने साफ स्पष्टीकरण कर दिया है कि जितना भी व्यवस्था में, राजस्व व्यवस्था में कमी आएगी, पैसे की कमी आएगी, पैसा कम होगा, उसको राज्य सरकार निर्वहन करेगी। यहां ये बात आपको स्पष्ट कर दें।
सत्तर हजार कैमरों का सर्वे हो चुका है कंप्लीट और अब 8 जून से वो कैमरे लगने चालू हो जाएंगे। इसके अलावा 1,40,000 और कैमरे लगने का भी प्रपोजल इसी महीने पास हो जाएगा, तो लगभग 2,80,000 टोटल कैमरे, सीसीटीवी कैमरे पूरी दिल्ली के अंदर लगाए जाएंगे। सरकार ने निर्णय।
इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ लाइव जुड़ रही हमारे सहयोगी भावना अरोड़ा। भावना, अगर बात किया जाए आज दिल्ली में यात्रा करने वाली महिलाओं के लिए एक अच्छी खबर है। मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर यह कह दिया है कि डीटीसी और मेट्रो में फ्री में बस यात्रा और मेट्रो यात्रा मिलेगी। क्या कुछ जानकारी अपडेट?
बिल्कुल सौरभ, महिलाओं की अगर बात की जाए तो 33% महिलाओं का अधिकार होता है वोट देने का।
जी।
इसको लेकर हर पार्टी चाहती है कि किसी तरीके से महिलाओं के वोटों को साधा जाए। शायद यही सबसे बड़ी वजह है कि आज जब मैं दिल्ली की बात करती हूँ तो दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने आज 12:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात को रखा गया कि किस तरीके से डीटीसी के अलावा मेट्रो में महिलाओं को जो सुविधाएं हैं वो फ्री मिल सके और साथ ही साथ 1.5 लाख से ज्यादा ऐसे कैमरे लगाए जाए इन बसों में, इन मेट्रो में, ताकि जो महिलाओं के साथ आज सुरक्षा होती है वो उसे सुरक्षा के लेवल में तब्दील किया जा सके।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
मात्र 8 महीने रह गए हैं दिल्ली के चुनाव में सौरभ, चुनाव नजदीक है, ऐसे में सरगर्मियां बढ़ती नजर आ रही है।
हम्म। जी।
शायद ये मास्टर स्ट्रोक के रूप में arvind kejriwal के लिए जरूर काम करता हुआ नजर आएगा, जिसमें arvind kejriwal ने महिलाओं के लिए डीटीसी बसों से लेकर मेट्रो की सुविधाओं को फ्री करने की बात कही है।
जी।
लेकिन फिलहाल इसको लेकर अभी 3 महीने का इंतजार करना पड़ेगा।
ठीक।
कारण सौरभ सीधा है कि 3 महीने के अंदर ही इन चीजों को लेकर इम्प्लीमेंटेशन होगा और उसके बाद इस बात पे मोहर लगेगी कि 3 महीने के बाद महिलाओं को मिलने वाली सुविधा आखिरकार वास्तविक स्थिति पर पलटकर आती है या नहीं, या फिर महज ये arvind kejriwal का एक जुमला होगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
क्योंकि देखा जाए तो हर पार्टियां कई बड़े-बड़े वादे करती है, लेकिन जब तक वो वादे पूरे नहीं होते जनता के लिए ये सब कुछ जुमला मात्र होते हैं।
हम्म।
अभी अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो मनोज तिवारी ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने arvind kejriwal के 70 वादे और 74 झूठों को गिनवाया है।
बिल्कुल। भावना, एक सवाल ये भी उठता है कि ठीक है भावना, एक सवाल ये उठ रहा है कि अगर arvind kejriwal ने ये ऐलान कर दिया है फ्री में व्यवस्था देने की यात्रा को, तो मेट्रो जो है वो dmrc के अंतर्गत आता है। केजरीवाल ने यह भी साफ कह दिया है कि राज्य सरकार निर्वहन करेगी जो खर्चा अतिरिक्त आता है, तो राज्य सरकार ये पैसे लाएगी कहां से?
बिल्कुल सौरभ, बिल्कुल सही आपने सवाल पूछा है। और लगातार जब हम arvind kejriwal की बात करते हैं तो वो केंद्र सरकार को अपने निशाने पर लेते हुए नजर आते हैं। कारण सीधा है कि पुलिस व्यवस्था से लेकर कई ऐसी व्यवस्थाएं हैं जिसमें सीधे तौर पर arvind kejriwal का यही आरोप रहता है कि विपक्षी जो पार्टियां हैं उन्हें उनका खर्चा नहीं उठाने देती।
जी।
यही सबसे बड़ी वजह है कि बार बार जो काम है उसमें रुकावटें आ जाती है। लेकिन फिलहाल यहाँ पर देखना दिलचस्प ये होगा कि जिस तरीके से स्थिति में बदलाव हो रहा है, जिस तरीके से चुनाव नजदीक आ रहे हैं और अब पार्टियां अपने अपने वादे कर रही है, क्या वो वादे पूरे करती है?
जी। हम्म। बिल्कुल।
क्योंकि मनोज तिवारी की माने तो arvind kejriwal में बारह महीनों की सरकार के अंदर अंदर सत्तर वादे किए, जिसमें से चौहत्तर झूठ निकले।
जी। हम्म।
अभी की अगर बात करें तो मनोज तिवारी ने अपनी पीसी के अंदर इस बात का भी जिक्र किया कि मात्र बत्तीस सौ से लेकर अड़तीस सौ तक।
बिल्कुल भावना, ये जनता है, ये सब जानती है कौन से नेता झूठ बोल रहे हैं, कौन सच बोल रहे हैं। भावना, आप हमारे साथ बनी रहिए, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे। तो उधर जिस तरीके से दिल्ली में खबर सामने आई, एक दिल्ली से जुड़ी और खबर आपको बता दें, दिल्ली में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। रावत ने प्रधानमंत्री को जीत के लिए बधाई दी। रावत ने प्रदेश में चल रहे कार्यों और केदारनाथ के निर्माण कार्यों की जानकारी भी प्रधानमंत्री को दिया है। ये तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर, जीत की बधाई दी जी, और इसके बाद उन्होंने उत्तराखंड के कार्यों के बारे में भी जानकारी दी। हमारी सहयोगी भावना अरोड़ा हमसे जुड़ी हुई हैं। भावना, जानना चाहेंगे उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की, क्या कुछ जानकारी है आपके पास?
बिल्कुल, लगातार उत्तराखंड के सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत का जो दौरा है वो दिल्ली तलब हो रहा है और जो मुलाकात की स्थिति है वो भी बढ़ती जा रही है। राजनाथ सिंह से लेकर अमित शाह से तक उन्होंने कल मुलाकात करी। आज वो पीएम नरेंद्र मोदी से मिलने के लिए उनके आवास पहुंचे। लगभग साढ़े दस बजे के करीब उन्हें ये वक्त मिला था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने का, जहां उन्होंने उनसे मुलाकात करी, शिष्टाचार भेंट करी और साथ ही साथ नई सरकार बनने को लेकर जो है अभिनंदन भी किया और आभार प्रकट भी किया और साथ ही साथ शुभकामनाएं भी दी।
जी।
लेकिन सबसे अहम बात यहाँ पर यह है कि आखिर मुख्यमंत्री क्या मात्र अभिनंदन करने के लिए पीएम से मिलने पहुंचे थे या फिर कई ऐसे बड़े सवाल है जिनका सुलझाना बेहद जरूरी था।
हम्म।
तो बिल्कुल यहाँ पर हम ठीक सोच रहे हैं।
हम्म।
सबसे बड़ा कारण ये है कि जब हम उत्तराखंड की बात करते हैं तो उत्तराखंड में कई ऐसी समस्याएं हैं जिनके लिए आ, समय की जरूरत है और जिनके लिए पैसे की जरूरत है और जिसके जिसको लेकर लगातार त्रिवेंद्र सिंह रावत दिल्ली दौरा कर रहे हैं। ऐसे में देखा जाए तो कई बड़ी परियोजनाएं चल रही है सौरभ, जिन्हें परियोजनाओं को वास्तविक स्थल पर लाने की जरूरत है और जिसके लिए केंद्र से पैसे की जरूरत है।
हम्म।
ऐसे में जीएसटी के बाद, नोटबंदी के बाद एक बड़ा स्तर का जो घाटा है वो प्रदेश में हुआ है।
हम्म।
उस घाटे को भरने के लिए, नई परियोजनाओं के पैसों को इंतजाम करने के लिए, वास्तविक पटल पर उन स्थितियों को लाने के लिए सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत लगातार जो है दिल्ली दौरा कर रहे हैं और कई बड़े मंत्रियों से मिल रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल भावना, अगर बात किया जाए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का उत्तराखंड से काफी लगाव रहा।
अभी देखा जाए तो फिलहाल उन्होंने तीन बड़े मंत्रियों से मुलाकात करी, आज वो पीएम से भी मिलकर आए।
पहले कार्यकाल में उनके देखा जाए तो करीब चार से पांच बार वो वहां जा चुके हैं और उन्होंने कहा कि सुविधाएं दी जाएंगी। हो सकता है इसी सिलसिले में एक बार फिर मुलाकात करने आए हों।
बिल्कुल सौरभ, सुविधाओं की हम लोग बात करें तो सिडकुल के कई ऐसे एरिया है जहां से उद्योग खिसक कर नीचे की तरफ आ रहे हैं, यानी कि पहाड़ी क्षेत्रों से उतरकर उद्योग मैदानी क्षेत्रों में आ रहे हैं। कारण उसका सीधा है कि जो ट्रांसपोर्टेशन है, जो वाहन की असुविधा है वो वहां पर बहुत ज्यादा है।
जी। हम्म।
ऐसे में उसको लेकर भी चर्चा चल रही है, क्योंकि कई ऐसे तीन बड़े सिडकुल के एरिया माने जाते हैं जिसमें हरिद्वार सबसे पहले नंबर पर आता है।
हम्म।
अगर हम इन एरियो की बात करते हैं तो कई ऐसे एरिया है सिडकुल के जहाँ पर अभी भी रेल की व्यवस्था नहीं पहुंच पा रही है।
हाँ।
ऐसे में वहां पर रेल की व्यवस्था पहुंचे और जो बड़ी बड़ी परियोजनाओं के नाम पर bjp अपना दामन ठोकती नजर आ रही है, जिसमें हम लोग ऑल वेदर रोड भी ले सकते हैं, जिनसे लगातार एनजीटी सख्त होता नजर आ रहा है, काम उसमें लगातार चल रहा है और फिर जैसे ही अभी हालात बदले तो उसके बाद उसमें काम में रुकावट आ गई।
हम्म।
उन सबको लेकर काफी सारी बातों को लेकर जो समीक्षा की बैठक है, जो बातें हैं, शायद सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत दिल्ली के दौरे पर इसे करते हुए जरूर नजर आए होंगे।
जी। बिल्कुल, चलिए भावना अरोड़ा, तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो अब।